Hello students, welcome back to PSC यानी Pi Study Circle. My name is Tabassum और आज की जो मेरी वीडियो है वो है 10th NIOS वाले students के लिए और यहाँ पर हम बात करेंगे English सब्जेक्ट के बारे में। सो, बहुत सारे बच्चों को English सब्जेक्ट को लेकर के बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं क्योंकि लैंग्वेज सब्जेक्ट है। तो English की तैयारी कैसे करें, क्या पेपर का पैटर्न है और क्या हम English में 90 प्लस का स्कोर कर सकते हैं, तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर करने वाली हूं और आपको बताने वाली हूं कि किस तरीके से आप स्मार्टली पढ़ के English में 90 प्लस का स्कोर ला सकते हैं। सो गाइस, चाहे आप अप्रैल सेशन के स्टूडेंट हो या अक्टूबर वाले बच्चे हो, दोनों ही सेशन के बच्चों के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद I guarantee कि आप English में पहले से बेहतर स्कोर करोगे। जब आपने वीडियो नहीं देखी थी उससे पहले से बेहतर आप यहाँ से स्कोर करने वाले हो। चलिए शुरू कर लेते हैं। बाकी अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकॉन को दबा लो, क्योंकि यहाँ से पीएससी यानी pi study circle चैनल से आपको इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव videos मिलती रहती हैं। आप यहाँ से डिफरेंट डिफरेंट Subjects की स्टडी कर सकते हैं, अपने सॉल्व असाइनमेंट और प्रैक्टिकल की videos यहाँ से पा सकते हैं। साथ ही साथ आपको सभी लेटेस्ट अपडेट्स यहाँ से मिलती रहती हैं। सो do subscribe immediately, साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करें। कहीं कोई डाउट आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं कि English के पेपर की तैयारी कैसे करनी है आपको और कैसे करना है अच्छा स्कोर। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से गाइस ये बता देती हूँ कि English में आपका आएगा क्या क्या, और लास्ट में वीडियो के मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि कौन कौन सी चीज़ों का आपको बहुत ध्यान रखना है और क्या ऐसे काम करने हैं जो आप बेस्ट से बेस्ट स्कोर कर पाओ। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि आपका जो English सब्जेक्ट है एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है, पेपर काफ़ी लेंथी होता है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस काफ़ी होते हैं। इसी चक्कर में बच्चों से कभी-कभी जो है कई सारे क्वेश्चंस छूट भी जाते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, मैं यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि आपका जो पेपर है वो 4 सेक्शंस में डिवाइड है। अगर हम बात करें आपका English का जो पेपर शुरुआत होती है, पेपर की शुरुआत वो होती है आपके सेक्शन ए से, जिसका नाम है रीडिंग सेक्शन। उसके बाद आपका आता है section B which name is writing section, then आपका section C which name is grammar, and finally section D आपका आता है which name is literature. अगर बात करें सेक्शन ए की तो ये रीडिंग सेक्शन है गाइज, और ये आपका टोटल 15 नंबर का आता है, 15 मार्क्स का आता है आपका रीडिंग सेक्शन। उसके बाद आपका जो राइटिंग सेक्शन है वो आता है आपका 25 मार्क्स का, then आपका ग्रामर होता है 30 मार्क्स का, और फाइनली आपका लिटरेचर अगेन 30 मार्क्स का। तो इत-, इस तरीके से आपका ये पूरा का पूरा पेपर 100 मार्क्स का बैठ जाता है, ठीक है। 100 मार्क्स का आपका ये पूरा पेपर होता है क्योंकि इसमें कोई प्रैक्टिकल तो है नहीं। अब देखो यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि अगर बात करूं मैं first of all reading section की, तो वो 15 नंबर किस तरीके से आपको मिलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल रीडिंग का मतलब क्या होता है? रीडिंग का मतलब होता है पढ़ना। तो इसमें आपकी रीडिंग स्किल्स देखी जाती है, मतलब आप कितना अच्छा पढ़ पाते हो। तो यहाँ पर आपको ओनली 2 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं 15 मार्क्स के, दोनों ही दोनों आपके अनसीन पैसेज होते हैं। एक पैसेज होता है आपका 7 मार्क्स का एंड सेकंड पैसेज होता है आपका 8 मार्क्स का। तो इस तरीके से आपके टोटल 15 मार्क्स के दो अनसीन पैसेज होते हैं।
बट बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि अनसीन पैसेज करना बहुत ज़्यादा टफ काम है। मैं यहाँ पर आपको बताऊं कि ऐसा कुछ नहीं है कि अनसीन पैसेज करना बहुत ज़्यादा टफ काम है। अनसीन पैसेज करने का तरीका मैं आपको वैसे ऑलरेडी बता चुकी हूँ एक वीडियो में, बट देखिए अनसीन पैसेज में आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको जस्ट पढ़ना है, अटके उसमें नहीं रहना। आप क्या करेंगे, एक सरसरी सी निगाह से पूरे पैसेज को पढ़ेंगे, थोड़ा क्विकली आप उसको पढ़ेंगे, अब क्योंकि वरना आपका सारा टाइम वरना यहीं भी लग सकता है अगर आप इसी पे अटके रहेंगे तो। तो आपको क्या करना है, दो अनसीन पैसेज हैं और इनके नीचे जो क्वेश्चंस आते हैं ना वो ज़्यादा टफ नहीं आते। किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, एक तो आता है कि एक लाइन दे दी, आगे थोड़ा फिल इन द ब्लैंक्स छोड़ दिया, तो आपको पैसेज को पढ़ के उसी के नीचे जो वो लाइन है जिसको इनकम्प्लीट छोड़ा गया है, मतलब fill in the blanks type की लाइन, उसको आपको कंप्लीट करना है। इसमें पैसेज में और कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं आपके, इसके अलावा आपके क्वेश्चंस आते हैं फोर मार्क्स, फोर ऑप्शंस वाले, मतलब आपके एमसीक्यू क्वेश्चन। तो ज़्यादा टफ आपका पैसेज नहीं होता, आप उसको पढ़ेंगे तो आप फिल इन द ब्लैंक्स भी कर लेंगे, आपके फोर ऑप्शन वाले क्वेश्चंस भी यहाँ से हो जाएंगे, मतलब एमसीक्यूज क्वेश्चन भी आपके हो जाएंगे। तो ये ज़्यादा आपका टफ नहीं पड़ेगा अगर आप ध्यान से इसको और खुले माइंड से इसको आप अगर आप अटेम्प्ट करते हो तो, ठीक है। पंद्रह नंबर आपको यहाँ से ईजिली मिल जाते हैं। उसके लिए गाइज आपको क्या करना है, उसके लिए आपको दो चार अनसीन पैसेजेस की प्रैक्टिस करनी है। अब प्रैक्टिस कैसे करें, तो हम है ना, हम कराएंगे आपकी प्रैक्टिस, आपको थोड़ा सा वेट करना है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए जो है अनसीन पैसेज की प्रैक्टिस क्लास भी लाने वाली हूँ, जिसमें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आपको अनसीन पैसेज करना है। चलिए, तो यहाँ से आपके देखिए पंद्रह नंबर के अगर अनसीन पैसेज आ रहे हैं, अगर आप थोड़ा सा मेहनत से उनको ध्यान से कर लेते हो ना, थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद, तो यहाँ से आप दस से बारह नंबर आराम से गेट कर सकते हैं। और हो सकता है ज़्यादा अच्छा करो तो फिफ्टीन आउट ऑफ फिफ्टीन भी आप ले आओ। उसके बाद गाइज आपका आता है सेक्शन बी, जिसका नाम है राइटिंग, और ये आपका टोटल 25 मार्क्स का आता है। अगर मैं बात करूं राइटिंग सेक्शन की, तो इसमें आपकी राइटिंग देखी जाती है, स्किल्स देखी जाती है। मतलब राइटिंग ऐसा नहीं अच्छा लिख रहे हो या गंदा लिख रहे हो, इसमें आपकी स्किल्स देखी जाती है कि राइटिंग के अंदर आपकी कितनी स्किल्स है, आप में कितनी योग्यता है लिखने की। इसके अंदर जो क्वेश्चन आते हैं टोटल 25 मार्क्स के क्वेश्चन है और चार ही क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं है, चार क्वेश्चन है। करने किस तरीके से है वो मैं आपको भी बता रही हूँ। पहला क्वेश्चन आपका मैसेज राइटिंग का आता है, जो आपका चार नंबर का होता है। उसके बाद आपका एक क्वेश्चन आता है रिपोर्ट राइटिंग का, जो आपका आई थिंक सेवन मार्क्स का आता है। देन आपका लेटर राइटिंग, जो अगेन आपका सेवन मार्क्स के आसपास आता है। और फाइनली आपका सिचुएशन राइटिंग यहाँ पर होता है। तो राइटिंग के अंदर आपको बिल्कुल नहीं डरना, टोटल चार क्वेश्चन आपको करने को आएंगे और इन चार क्वेश्चन को करने का तरीका बहुत आसान है। मैं आपका पूरा का पूरा English का syllabus ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ अपने इस चैनल pi study circle पर। मैसेज राइटिंग करने का तरीका बहुत छोटी वीडियो है, बहुत आराम से समझ लोगे और फिर बोलोगे कि हाँ थैंक यू मैम, समझ में आ गया। तो मैसेज राइटिंग की वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, बस आपको देखना है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है, ज़्यादा नहीं। रिपोर्ट राइटिंग भी मैं आपको ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, लेटर भी हम लोग कर चुके हैं और साथ ही साथ सिचुएशन राइटिंग भी हमने कर लिया है। तो ये जो आपका राइटिंग का सेक्शन है जो टोटल 25 मार्क्स का है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। सारी वीडियोज़ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी।
और मैं प्लेलिस्ट का नाम भी अभी आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ, ठीक है। और अभी हम नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करने वाले हैं कि हम इन्हीं की प्रैक्टिस करेंगे, मैसेज राइटिंग की, रिपोर्ट राइटिंग की, लेटर राइटिंग की और सिचुएशन राइटिंग की। तो आप एक बार फॉर्मेट देख लेना, फॉर्मेट की सभी वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ताकि आपको एक मोटा मोटा आइडिया रहे कि हाँ फॉर्मेट क्या है। देन जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो आप और ईजिली उनको समझ पाएंगे। नेक्स्ट है गाइस आपका ग्रामर का सेक्शन, जो कि है आपका सेक्शन सी, थर्टी मार्क्स आपका इंक्लूड करता है और ये थोड़ा सा टफ आपको पड़ सकता है अगर आपने अपने टेंसेस क्लियर नहीं किए हैं, अगर आपके जो है प्रपोजिशन क्लियर नहीं है, अगर आपको English थोड़ी बहुत बनानी नहीं आती तो, तो ये यहाँ पर आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, बट डोंट वरी, वो भी हम लोग यहाँ पे करेंगे। यहाँ पर आपके कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, शॉर्ट पैराग्राफ आपके आता है छोट, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ सेंटेंस आती है जो कि बहुत ईजी है, वो मैं आपको ऑलरेडी करा चुकी हूँ, बट अभी हमारी प्रैक्टिस है तो अभी हम वो भी करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट videos अभी आपके लिए आने वाली हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सारी videos आप तक पहुंच जाएं। देन आपकी प्रपोजिशन है वो भी हम लोग कर चुके हैं, डायलॉग्स हैं, करेक्ट वर्ब ऑफ फॉर्म है, ये आपका टोटल थर्टी मार्क्स के क्वेश्चंस मतलब यहाँ से पूछे जाते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ हम ऑलरेडी अपने इस चैनल पीएससी पर कर चुके हैं। प्लेलिस्ट का नाम मैंने यहाँ पर लिख दिया है, अभी मैं आपको बताऊंगी कि किस प्लेलिस्ट में आपको क्या मिलेगा। बाकी अभी हमारे चैनल के थ्रू और ज़्यादा इंपॉर्टेंट videos आपके लिए आने वाली है, बिल्कुल exam के पॉइंट ऑफ व्यू से कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको किस तरीके से हल करने हैं, ठीक है। यहाँ पे आप ये समझ लो कि भाई हाँ पेपर के अंदर करना क्या-क्या है, फालतू की चीज़ें आपको नहीं करनी जिसमें आपका टाइम वेस्ट हो, केवल वो करना है जो exam में आता हो, चाहे आप अप्रैल के बच्चे हो चाहे आप अक्टूबर वाले बच्चे हो, सभी बच्चों का syllabus बिल्कुल सेम है, ठीक है, चैप्टर्स बिल्कुल सेम है, बुक बिल्कुल सेम है, तो इस चीज़ की आपको टेंशन नहीं लेनी। बस आप ये समझो कि English में आपको करना क्या क्या है, ऐसा ना हो कि आउट ऑफ द syllabus चीज़ें आप पढ़ने बैठ जाओ और उसमें आपका टाइम वेस्ट हो और बाद में पता चले कि भाई अरे ये चीज़ तो आने ही नहीं वाली, हमने तो वैसे ही इसमें टाइम वेस्ट कर दिया अपना। तो देखो यहाँ पर सेक्शन सी के अंदर आपको जस्ट यही टॉपिक है जो आपको करने हैं। ये सारे टॉपिक्स मैं ऑलरेडी इनका फॉर्मेट करा चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट है गाइज आपका सेक्शन डी जो कि है लिटरेचर सेक्शन। हमने इतनी सारी चीज़ें देखी हैं अभी तक, लेकिन हमारी बुक्स तो अभी आई ही नहीं है। तो बुक्स जो है ना आपकी वो आती है सेक्शन डी के अंदर, मतलब आपके पेपर के बिल्कुल लास्ट में। तो बुक्स का जो काम है वो यहाँ होता है, और आपका जो लिटरेचर है जिसको हम बुक्स बोलते हैं अपनी, तो वो आपका टोटल थर्टी मार्क्स के आ, मतलब मार्क्स आपको दिला सकता है। कैसे, क्या क्या क्वेश्चन उसमें से पूछे जाते हैं। कुछ बच्चे क्या करते हैं, खाली ना बुक के चैप्टर पढ़ने को बैठ जाते हैं कि इसमें से बस क्वेश्चंस क्वेश्चंस हमसे पूछे जाने हैं। सो गाइज मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि ऐसा कुछ नहीं है। आप अभी तक आपने देखा पंद्रह नंबर का आपका रीडिंग सेक्शन है, पच्चीस नंबर का आपका राइटिंग है, तीस नंबर का आपका ग्रामर है, तो आपके सेवेंटी परसेंट मार्क्स तो यहीं बैठ गए हैं। केवल जो हमारे थर्टी परसेंट बच रहे हैं वो हमारी बुक्स का काम है, और बुक्स में से भी खाली लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन नहीं आते, उसके अलावा भी काफ़ी कुछ आता है। तो देखो बुक्स में से क्या क्या आता है। थर्टी मार्क्स की जो आपकी बुक्स हैं उसमें से आपके पोएट्री स्टैंजास पूछे जाते हैं, मतलब आपकी सेवन पोएम है कम से कम पूरे syllabus के अंदर, English के अंदर। तो उन सेवन पोएम्स में आपको सही से उनको पढ़नी पड़ेंगी और पढ़ने के बाद उनके पोएट्री स्टैंजास के आंसर अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। उसके अलावा आपके जो है चैप्टर्स जो है उनके शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिनकी word limit thirty to forty words होती है और इसकी सिक्सटी टू सेवेंटी ऐसे ही वर्ड होती है, कुछ सिक्सटी आई थिंक, है ना। तो शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस आपके केवल इतने पूछे जाते हैं, ज़्यादा नहीं। ऐसा नहीं कि पूरे पूरा syllabus पूरा पेपर ही आपका शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन पर डिपेंड करता है, ऐसा नहीं होता। उसके बाद आपके शॉर्ट पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, छोटे छोटे से ना पैराग्राफ देख देंगे चैप्टर के अंदर से और उनके ऊपर आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। फिर आपके जो फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे वो भी चैप्टर के ऊपर ही आएंगे, जैसे कि आपका स्नेक बाइट चैप्टर है, स्क्वायरल वाला चैप्टर है, कोंडीबा वाला चैप्टर है, तो इनमें से आपको क्या करेंगे, छोटे छोटे पैराग्राफ दे देंगे, देन आपको क्या करना होगा, उनके ऊपर छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे, उनको आंसर करना होगा। उसके अलावा एमसीक्यूज आएंगे आपके, दो चार ही आएंगे, ज़्यादा नहीं, वो भी चैप्टर की स्टोरी के अंदर से ही आएंगे। तो ये आपका टोटल थर्टी मार्क्स का काम होता है आपके चैप्टर्स का। अब इसके लिए गाइस आपको क्या करना है, देखो अब मैं यहाँ पर आपको बताऊं कि अपने चैनल पर मैं ऑलरेडी लास्ट ईयर सारा syllabus आपका कंप्लीट करा चुकी हूँ, बट बावजूद इसके काफ़ी सारे बच्चे बोलते हैं कि मैम हमारा ये नहीं हुआ, हमारा ये करवा दीजिए, हमारा वो करवा दीजिए। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूँ ये पूरा syllabus मैं ऑलरेडी आपका करा चुकी हूँ, अभी हमें अपनी प्रैक्टिस करनी है। अभी देखो वो videos अगर आपको नहीं मिल रही हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, काफ़ी इफेक्टिव videos है, अगर आप एक बार उनको देख लोगे ना तो आपके सारे फॉर्मेट English के क्लियर हो जाएंगे। पहली चीज़ प्लेलिस्ट का नाम मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ। प्लेलिस्ट जो है 10th NIOS English chapter के नाम से एक प्लेलिस्ट है, जिसमें मैंने आपके चैप्टर नंबर वन से शुरू करके ऑलमोस्ट सारे ही लगभग चैप्टर वहाँ पर कंप्लीट करा दिए हैं। तो एक एक चैप्टर को डिटेल में मैंने उसके नोट्स भी बनाए हैं बोर्ड पर ही, और साथ ही साथ हर एक चैप्टर को एक्सप्लेन भी किया है। अगर ये वीडियो आप exam से थोड़े दिन पहले देख रहे हो, एक दो महीने पहले, तो आपके लिए बेस्ट होगा कि आप सारे चैप्टर्स को डिटेल में पढ़ लो, ताकि आप शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन यानी जो थर्टी मार्क्स का पूरा का पूरा यहाँ पर है उसके लिए आप प्रिपेयर रहो, ठीक है। तो सारे चैप्टर्स मैं ऑलरेडी आपके करा चुकी हूँ। प्लेलिस्ट का नाम है 10th open NIOS English chapter. इस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब ये तो हो गया आपका थर्टी मार्क्स लिटरेचर जो है आपको यहाँ से मिल जाएंगे। इसके अलावा देखो अब जो है हमारा ये राइटिंग और ग्रामर वाला पोर्शन, इसके लिए 10th NIOS English grammar and writing के नाम से आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसमें खाली मैंने ग्रामर और राइटिंग के ही सारे फॉर्मेट कराए हैं। तो आपका जो है मैसेज राइटिंग है, रिपोर्ट कैसे बनाए, लेटर है, सिचुएशन है, short paragraph, combination, preposition, dialogue, correct verb form, ये मैंने सारे वहाँ पर करा दी हैं। आप एक बार देखिए उनको, और फिर हम अभी अपनी जो है आने वाली videos के लिए थोड़ा सा वेट करें, हम अपनी पूरी की पूरी प्रैक्टिस यहाँ से करेंगे। अब मेरे चैनल के थ्रू आपको काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट videos मिलने वाली है English की, जैसे कि आपके जो है अनसीन पैसेजेस मैं यहाँ पर आपकी प्रैक्टिस कराने वाली हूँ, मैसेज और रिपोर्ट लेटर, ये सारी चीज़ें हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। साथ ही short paragraph, combination of sentences, prepositions, तो इस तरीके से हम सारी चीज़ें करने वाले हैं। बट उसके लिए ना फर्स्ट ऑफ ऑल आपके फॉर्मेट क्लियर होने चाहिए। तो फॉर्मेट के लिए आपको क्या करना है, बस आपको सिंपली ये दोनों प्लेलिस्ट को क्लिक करना है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर, चाहे आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर भी आप इनको सर्च कर सकते हो और वहाँ से आप बस अपने फॉर्मेट क्लियर कर लीजिए, ठीक है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि ये जो आपके लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, ये मैं आपको अपने दूसरे चैनल पर करवा चुकी हूँ। पूरे syllabus के अंदर से कुछ सेलेक्टेड और लिमिटेड क्वेश्चंस मैंने आपको कराए थे, शॉर्ट क्वेश्चंस भी, लॉन्ग क्वेश्चंस भी। एक वीडियो शॉर्ट क्वेश्चंस की है और दूसरी लॉन्ग की है, तो उसके लिए आप मेरे दूसरे चैनल को विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है LEARN ENGLISH BY TABASSUM। वैसे काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर वहाँ पर मुझे मिलते हैं कॉमेंट सेक्शन में, तो थैंक यू सो मच, आप वहाँ पर मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और प्लीज़ मुझे आगे, आगे भी इसी तरीके से सपोर्ट कर लिए। तो LEARN ENGLISH चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पर आपको शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन की वो वीडियो मिल जाएगी। बस वही क्वेश्चन प्रिपेयर कर लो, आपकी नैया पार लग जाएगी, आ जाएंगे उनके अंदर से एग्जाम में, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। और साथ ही साथ वहाँ पर मैं अभी आपके लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर लाने वाली हूँ LEARN ENGLISH चैनल पर, तो पूरा का पूरा पेपर मैं आपको वहाँ पर डिटेल में समझाऊंगी प्रीवियस ईयर का, और आपको वहाँ से क्या-क्या तैयार करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो मेक श्योर आपको LEARN ENGLISH चैनल को विजिट करना है और सब्सक्राइब करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और जो भी आपके लिए वीडियोज़ आने वाली हैं आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह की, वो सारे के सारे पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। तो बाद में आप परेशान रहते हो कि मैम पीडीएफ कहाँ से मिलेगा, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। चलिए आई होप आपको ये सारी चीज़ें अच्छे समझ में आ गई होंगी। अगर यहाँ पर मैं बात करूँ, आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट है English, काफ़ी लेंथी पेपर होता है, और English के अलावा अगर मैं बात करूँ हिंदी की, सो गाइस हिंदी का जो पेपर है वो भी बच्चों को काफ़ी टफ लगता है। लगता इसलिए है क्योंकि syllabus बहुत ज़्यादा है, कभी काफ़ी वास्ट syllabus है NIOS का। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं गाइस, मैंने अपना हिंदी का आपका पूरा syllabus जो है हमारे ऐप पर कंप्लीट करवाया है। हमारे ऐप का नाम है PSC यानी pi study circle। तो इस ऐप पर आप बहुत ही कम फीस में हिंदी का पूरा syllabus कंप्लीट कर सकते हो with previous year question paper solution. तो फटाफट से आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लो जिसका नाम है PSC यानी pi study circle। Play store से जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हो या फिर इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। वहां पर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हो, ना केवल English का बाकी अदर सब्जेक्ट्स का भी। और साथ ही साथ आपकी बुक्स वहां पर आपको मिल जाएंगी पीडीएफ फॉर्मेट में, और काफ़ी सारे कोर्सेज वहां पर चल रहे हैं आपका NIOS का, सोशल साइंस का, हिंदी प्लस English मीडियम में, और साथ ही हिंदी का भी। तो आप डेमो क्लासेस देखकर अपना जो है कोर्स में एनरोल कर सकते हो और बहुत ही कम फीस है, ना के बराबर है, हो सकता है फ्यूचर में बढ़ जाए। तो चलिए आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे समझ में आ गई होंगी। कहीं भी कोई डाउट हो मुझे कमेंट करके बता देना, आपके कमेंट्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। साथ ही साथ कहीं सजेशन हो तो भी आप मुझे बता सकते हो। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक करके जाओ भाई, कंजूसी बहुत करते हो आप लोग। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेंगी यहाँ से आपके, कब आपका रिजल्ट आ रहा है, कब प्रैक्टिकल, कब क्या चीज़। साथ ही अप्रैल और अक्टूबर दोनों ही सेशन के बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, तो thank you so much. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। So see you in the next video. और हाँ, प्लेलिस्ट को चेक कर लेना एक बार, सेव कर लेना इनको, ताकि सभी वीडियोस आपको मिलती रहें। So see you in the next video. Till then keep studying Pi Study. Thank you so much and goodbye.